चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का wifistudy चैनल पर। wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार, वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन। एक बारी बताएं, आवाज आ रही है आप सभी को? जल्दी से बताइए, आवाज आ रही है? देखो फिर स्टार्ट करते हैं अपने session को। सेम एज ऑलवेज हम स्टैटिक gk ही कवर करेंगे, क्योंकि मैंने आपको ये कह रखा है कि 33 दिन जो है हम कवरेज करने वाले हैं एक एक टॉपिक का, एक एक टॉपिक हमारा यहाँ पे जो है कवर होने वाला है। तो आज भी स्टैटिक gk के दो टॉपिक या फिर एक टॉपिक, जो भी अगर बड़ा टॉपिक होगा तो एक ही करेंगे, अगर छोटे टॉपिक होंगे तो दो कर लेंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं अपने session को। मैक्सिमम शेयर करिए सारे के सारे, और शाम को सात बजे जरूर जुड़ना। बहुत सारे बच्चे शाम को सात बजे जो है चीज़ें आना खानी कर रहे हैं कि भाई हिस्ट्री चल रही है। बेटा हिस्ट्री बहुत ज़रूरी है, हिस्ट्री नहीं पढ़े ना क्वेश्चन बहुत सारे छूट जाएंगे। पाँच से छः नंबर की हिस्ट्री आएगी, और अगर मेंस में पेपर आता है ना तो हिस्ट्री ज़्यादा पूछते हैं। ठीक है, तो आपको हिस्ट्री भी कवर करनी है शाम को सात बजे। आज मैं मॉडर्न हिस्ट्री ऑलमोस्ट कवर करा दूंगा। ठीक है, बाकी यहाँ पे मैं स्टैटिक gk कवर करा रहा हूँ सब्जेक्ट स्पेशलाइजेशन में, और साइंस भी मैं आपका स्टार्ट करने वाला हूँ। मतलब आप ये समझ लो आज हम शाम को सात बजे हिस्ट्री कवर कर देंगे और यहाँ पे स्टैटिक gk, कल यहाँ पे साइंस भी स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, कल यहाँ पे साइंस भी स्टार्ट हो जाएगी। इंपॉर्टेंट है सारा कंटेंट जो भी मैं आपको तैंतीस दिन में प्रोवाइड करा दूं। बाकी आपके लिए स्कॉलरशिप टेस्ट छः नवंबर का है ही है, है ना। ये टेस्ट दे देना, अपना LIVEAMAN कोड यूज़ करना। मेरा कोड LIVEAMAN है, इसको यूटिलाइज करिए, रैंकिंग लीजिए, कम्पीट करिए one on one, ask doubt के फीचर यूज़ करिए। मेरे हिसाब से जो स्पेशल session है, ठीक है, जैसे आप स्पेशल session अनअकैडमी में देखते हैं, मैं दो तीन दिन से बहुत रिवीजन करा रहा हूँ, तो आज भी मैं अच्छी खासी रिवीजन करा दूंगा। देखना स्पेशल session, टेलीग्राम पे लिंक आ जाएगा हर एक क्लास का। पीडीएफ मैं हर एक क्लास की शेयर करता हूँ। पीडीएफ मैं अभी शेयर करूंगा, जैसे नए बैचेस आए तीन नवंबर के अब, ठीक है, अब नेक्स्ट मंथ के स्टार्टिंग के बैच हैं आइकॉनिक Subscription के, तो एसएससी रेलवे गोल सिलेक्ट करो, कोड LIVEAMAN से डिस्काउंट लो, ये तरीका रहेगा कोड डिस्काउंट के लिए यूज करना। वैसे भी आज मंथ का लास्ट है, फेस्टिव मंथ है, यूटिलाइज करोगे बढ़िया रहेगा, <clears throat> है ना। चले तो अब बहुत खतरनाक टॉपिक है आज का, साइंस, साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट। कुछ बच्चे कहते हैं सर साइंस स्टार्ट नहीं हो रहा, तो हम ना सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक से साइंस को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक इसलिए है क्योंकि हर बार आपसे ना कोई ना कोई इंस्ट्रूमेंट पूछ लेता है, ठीक है, और आपका वो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनना है। ये जो टॉपिक है इसमें से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनना है। चलो स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। ठीक है, हार्ट की फंक्शनिंग के लिए इसमें से क्या, देखो हार्ट जो है कार्डियक मसल से बनता है, है ना। किससे बनता है? कार्डियक मसल से बनता है। तो ऑब्वियसली इसको आप ये मत सोचना कि ये बाकी ऑप्शन कौन समझाएगा, बेटा सारे के सारे ऑप्शन जो है ना उन सभी के क्वेश्चन बनवा के लाया हूं, ठीक है। चैप्टर वाइज कराने का मतलब ही यही है कि हर एक टॉपिक का क्वेश्चन बना होगा, ठीक है। ये तो आसान है, इस क्वेश्चन का आंसर है कार्डियोग्राम, इस क्वेश्चन का आंसर है। बाकी क्राइनोमीटर क्या है, ऑन्डोमीटर क्या है, हाइड्रोमीटर क्या है, इन सब के एक एक क्वेश्चन जो है सभी के अवेलेबल हैं, ठीक है। बताइए पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर कर रहा है, देखो पोटेंशियल डिफरेंस को हम वी से मेजर करते हैं, है ना। वी इसका सिंबल भी होता है पोटेंशियल डिफरेंस का। अब जब हम साइंस स्टार्ट कर रहे हैं ना, आज से साइंस स्टार्ट करिए, तो आप ये समझ लो साइंस के बेसिक को स्टार्टिंग से ही लेते हुए चलेंगे। अगर किसी का बेस भी कमजोर है कि भाई किसी को ये भी नहीं पता पोटेंशियल डिफरेंस को वी कहते हैं, ठीक है, या फिर उसकी पोटेंशियल डिफरेंस की यूनिट क्या है, ये सब हम बेसिक से लेके चलेंगे कि आगे इलेक्ट्रिसिटी वाला चैप्टर पढ़े तो हमें चीजें आसान लगे। अरे पोटेंशियल डिफरेंस वोल्ट मीटर से मेजर किया जाता है, ठीक है। जैसे करंट को हम एमीटर से मेजर करते हैं, वोल्ट मीटर इस क्वेश्चन का आंसर है। अब इसमें से कौन सा कोई, कोई इसमें से इंस्ट्रूमेंट है जो करंट के प्रेजेंस को बताता है कि करंट है कि नहीं है, मतलब इसमें से कोई इंस्ट्रूमेंट है जो ये बताता है कि करंट है कि नहीं है। इसकी वैल्यू ही जीरो या वन होती है। अगर जीरो है तो करंट नहीं है, वन है तो करंट है। बताइए कोई इंस्ट्रूमेंट इसमें से। अभी ये कवरेज स्टार्ट हो चुका है साइंस का, है ना, कंटिन्यू रखना अब। और शाम को सात बजे आपकी पॉलिटी भी स्टार्ट होने वाली है, हिस्ट्री भी स्टार्ट हो चुकी है, पॉलिटी भी स्टार्ट होने वाली है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? वोल्ट मीटर। और जो करंट का बोल रहा हूं मैं उसका आंसर है गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर जो है वैल्यू नहीं बताता करंट की, लेकिन ये जरूर बताता है कि करंट जो है है कि नहीं है। जीरो या वन की वैल्यू होती है हमेशा गैल्वेनोमीटर में। Which instrument is used to measure the solar irradiance coming directly from the sun. अब जैसे देखो जहां पे वर्ड सोलर आया, सोलर वर्ड आया है, और सोलर का वर्ड का मतलब ना हेलियो होता है। सन को हेलियो वर्ड से यूज करते हैं। किससे? सन को हेलियो वर्ड से यूज करते हैं। अब आप इधर देख लो, सन को हेलियो वर्ड से यूज करते हैं, आंसर इसमें हेलियो लिखा है। वैसे भी सन की रेडिएशन बहुत तेज होती है, पायरो मतलब हाई टेम्परेचर होता है, पायरो का मतलब क्या होता है? High temperature. वर्ड्स को भी समझो, क्योंकि अगर आपने एक वर्ड वर्ड समझ लिया ना तो आप इसको यूटिलाइज कर पाओगे कि भाई जहां पे भी हाई टेम्परेचर पूछेगा वहां पे पायरो वर्ड लिखा हुआ मिलेगा, वहां पे पायरो वर्ड लिखा हुआ मिलेगा। जहां पे भी हाई टेम्परेचर का क्वेश्चन आएगा तो वो भी लगा सकते हो। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए? आंसर ये है, जैसे आपका बैरोमीटर है प्रेशर का, एल्टीमीटर एनोल, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए बेटा, शेयर करना मैक्सिमम। हार्ट बीट का, अब जैसे <clears throat> इधर क्वेश्चन दोबारा अगर कार्डियोग्राम दे देता हार्ट बीट का बच्चे लगा देते हैं वो भी आंसर, लेकिन आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, स्टेथोस्कोप इस क्वेश्चन का ऑब्वियसली आंसर है, ठीक है। चलिए कार्डियोग्राम भी दे देते हैं ऐसे में ऑप्शन में। हाँ जी, ब्लड प्रेशर को मेजर करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, बहुत कॉमन क्वेश्चन है। सिटॉयल, डायसिटॉयल ये सब आपने सुना होगा। कॉमन ब्लड प्रेशर कितना होता है, 120 80, ये भी आपने सुना होगा। हाई कितना होगा, हाइपो कितना होगा, ये सब छोटी छोटी बातें आपको जो है अब रिवाइज करनी है एक बारी। आंसर इस क्वेश्चन का ए है, ठीक है। अब जैसे इसमें लिखा है, मैं आपसे कहूं कि मुझे बताओ इसमें से कौन सा हाई टेम्परेचर को मेजर करने के लिए, कौन सा हाई टेम्परेचर को मेजर करने के लिए, अब आपके सामने ऑप्शन दे दिया और मैंने अभी आपको समझाया हाई टेम्परेचर को मेजर करने के लिए इसमें से कौन सा हो सकता है। कमेंट करिएगा आंसर क्या है, बताइए। एक चैप्टर हो जाए बहुत बढ़िया, दूसरा चैप्टर करने का टाइम मिलेगा तो जरूर कर लेंगे, लेकिन चैप्टर सारे होंगे, ठीक है। मैक्सिमम शेयर करें करो, ये क्लास डेली देखोगे ना तो कवरेज 33 दिन में पूरे कोर्स का है। और शाम को 7 बजे कोई भी मिस मत करो यार, बहुत बच्चे शाम को 7 बजे क्लास मिस कर रहे हैं, लेकिन वो कवरेज बहुत जरूरी है। आंसर हाई टेम्परेचर का पूछेगा तो पायरोमीटर लगाना अब आंसर, ठीक है, ध्यान रखना पायरोमीटर आंसर लगेगा। हाँ जी, अगर हमें पानी के अंदर किसी चीज को सुना, कोई आवाज को सुनना है तो हम क्या यूज करेंगे, साउंड। अगर हमें अंडर वाटर सुननी है, ठीक है, तो उसके लिए क्या होगा, इसमें से कौन सा ऑप्शन, जैसे हाइड्रोफोन लिखा है, अंडर वाटर में हाइड्रो वर्ड यूज हो सकता है। देखो साइंस के ना 90% क्वेश्चन सिर्फ उनके वर्ड के मीनिंग से सोल्व होते हैं, उनके लिए कोई हमें बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं चाहिए। <coughs> साइंस के 90% क्वेश्चन सिर्फ उनके वर्ड के मीनिंग से सोल्व होते हैं। पीडीएफ बेटा मिल जाएगी, पीडीएफ मेरा टेलीग्राम चैनल है अमन सर wifistudy. आपकी क्लास खत्म होते ही उसके जस्ट 2 मिनट में या 3 मिनट में पीडीएफ आपके पास होती है हमेशा, चाहे वो सुबह पढ़ाऊं मैं 9 बजे, चाहे शाम को 7 बजे, दोनों क्लासेस का पीडीएफ मिलता है। डोंट वरी, पीडीएफ के लिए मत डरो, ठीक है। बताइए, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, रोटेशनल मूवमेंट जो है इसको कैसे मेजर करते हैं, which instrument is used to measure rotationals. बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। रोटेशनल्स को मेजर करने के लिए ये मुश्किल है क्वेश्चन। ये अगर क्वेश्चन आता है ना, जैसे मान लो 20 क्वेश्चन कराए, 20 में से 15 में, 20 में से 10 क्वेश्चन मुश्किल है, 10 बहुत आसान है। तो 10 आसान की टेंशन मत लो कि भाई 10 आसान पढ़ा दिए सर ने, ये तो हमें भी आता है। 10 मुश्किल पे फोकस करो कि इस चैप्टर में ये चीज डिफिकल्ट है, ठीक है, ये चीज डिफिकल्ट है। आंसर चैप्टर पढ़ाने का पर्पस क्या है, देखो आपको पूरा पूरा चैप्टर पढ़ा रहा हूं ना, तो उसमें आसान चीजें भी दिखेंगी, मीडियम भी और मुश्किल भी, हमें पूरा पढ़ना है। और जैसे रोटेशनल्स का गायरोस्कोप इस क्वेश्चन का आंसर है, ध्यान रखना गायरोस्कोप यूज किया जाता है। हमें एलिमिनेशन भी यूज करना है, रोटेशनल का मैग्नेट से कुछ नहीं लेना देना, हाइपो से नहीं होगा कुछ लेना देना, कार्डियो आपको पता ही है हार्ट से संबंधित है, तो एलिमिनेशन भी यूज करो। विंड स्पीड और विंड प्रेशर को मेजर करना है, इसमें से कौन सा यूज हो सकता है। विंड का हमेशा, विंड हमेशा एनी एनिमो रहा है, ठीक है, हमेशा एनिमो। बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे विंड के, क्या इस क्वेश्चन का आंसर एनिमो है? जल्दी से बताइएगा, इस क्वेश्चन का आंसर एनिमो है, कमेंट करो। अभी चीट कोड वाले क्वेश्चन नहीं आ रहे, टॉपिक नहीं है चीट कोड वाला। जहां पे स्टैटिक GK आएगी वहां पे मैं चीट कोड पढ़ा दूंगा। ये मत समझना कि सर चीट कोड पढ़ाना बंद कर दिए, नहीं, अभी टॉपिक नहीं आ रहा। अगर बीच में इसके बाद ही टॉपिक आ गया चीट कोड का, चीट कोड स्टार्ट कर देंगे। हमें पर्पस है सारे चैप्टर कवर करने है ना। चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? एनिमो। वर्ड विंड लिखा हुआ हो, विंड वर्ड लिखा हो चाहे फिर कुछ भी हो, एनिमो वर्ड होना चाहिए, आंसर आपका आएगा। ठीक है, विंड का एनिमो वर्ड होगा हमेशा। ह्यूमिडिटी आप सभी जानते हैं, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है ह्यूमिडिटी, है ना। अब बच्चे ना ह्यूमिडिटी में ना दो तीन चीजों में कंफ्यूज होते हैं। अब इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, ह्यूमिडिटी को मेजर करने के लिए क्या यूज किया जा सकता है? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। इसमें तो चलो कोई कंफ्यूजन है नहीं, मैं आपको कंफ्यूजन दिखाऊं। जैसे इस क्वेश्चन का आंसर है हाइग्रो। अब हाइग्रो और हाइड्रो जब भी एक साथ मिलता है ना, ठीक है, हाइड्रो स्पेलिंग गलत कर दी, ठीक है, हाइड्रो, जब भी ये दोनों एक साथ मिलते हैं ना बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज होते हैं कि भैया आंसर क्या होगा। बेटा ध्यान रखना, ह्यूमिडिटी का हाइग्रो होता है, हाइड्रो वर्ड जो है गलत हो जाता है बहुत बारी, ठीक है, इसको याद रखो, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, गलत भी होता है ये वाला, ठीक है। अभी दिखाता हूं मैं, एक ऑप्शन दिखाऊंगा जिसमें आपका हाइड्रो साथ में लिखा होगा, कंफ्यूज हो जाते हैं। अरे डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय व्हीकल, बड़ा आसान क्वेश्चन है, हर एक व्हीकल में ओडोमीटर लगा होता है, ठीक है, हर एक व्हीकल में ओडोमीटर लगता है, वो आपको सीधा सीधा डिस्टेंस ही बताता है, तो आंसर इस क्वेश्चन का ये है। आर्टक्यूक का आंसर आसान है, सेस्मोग्राफ। अच्छा यहाँ पे क्या होता है कि जैसे सेस्मोग्राफ इसमें दे रखा है, कभी कभी आपको देता रिक्टर स्केल, ठीक है, रिक्टर स्केल, ठीक है, कभी कभी आपको देता मरकरी स्केल, ठीक है, कभी कभी आपको देता मरकरी स्केल, ठीक है, कभी कभी आपको सेस्मोग्राफ ही दे देगा आसान सा, तो ये भी दोनों दे दे तब भी आंसर लगाना, ठीक है, तब भी आंसर लगाना, क्वेश्चन आपको इनमें से भी मिल सकता है। इंसान का टेम्परेचर तो थर्मामीटर से ही मेजर हो जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब आया ना हाइड्रोमीटर, जैसे अभी हमने हाइग्रोमीटर पढ़ा किसका, ह्यूमिडिटी का, वो क्लियर कट हमें पता चल गया कि हाइग्रोमीटर ह्यूमिडिटी का। हाइड्रोमीटर किसका है जल्दी से बताइएगा, हाइड्रोमीटर किसका होगा, कमेंट करिएगा, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, हाइड्रोमीटर किसका होगा। अब जैसे हमने हाइग्रोमीटर पढ़ लिया, हाइग्रो क्या है, ह्यूमिडिटी है ना, और इधर अब specific gravity, wind, heart beat सब लिखा हुआ है। आंसर इस क्वेश्चन का है स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है वो किस में, अरे विंड स्पीड का। अब जब बहुत सारे बच्चे विंड लगा रहे, बी लगा रहे, अब मुझे बताओ, मैंने कहा ना विंड का आंसर हमेशा एनिमो लगाना, तो इधर लगाने की जरूरत है विंड का कुछ भी। इधर हमने एक एकदम ना वर्ड सटीक याद रखने हैं, एक्यूरेसी बढ़ाने के लिए कुछ ना कुछ जो है पॉइंट बनाना पड़ता है इसमें, ठीक है। हमेशा कोई भी क्वेश्चन आपको GK में एक्यूरेसी चाहिए तो पहले से पॉइंट बना के चलो, ये मत सोचो कि उस समय डिफरेंशिएट करेंगे, नहीं होता डिफरेंशिएट, पहले से ही देख के चलो कि भैया विंड का एनिमो ही लगेगा, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, साउंड वेव आसान है। अच्छा साउंड की बात हो रही है तो भाई कोई साउंड की चीज हो गई, जैसे ये माइक्रोफोन है, है ना, तो ये तो साउंड का होगा, कॉमन सेंस लगनी है बहुत ज्यादा, ठीक है। आंसर माइक्रोफोन है क्योंकि साउंड वेव की बात कर रहा है। बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होने लगती है जब बहुत ज्यादा दिमाग चलाते हैं अपना, हंड्रेड परसेंट दिमाग मत चलाना, अस्सी परसेंट ही काफी होगा आपका जो आप चलाते हो, ठीक है। ज्यादा चलाओगे तो फिर सोचने लग जाओगे, नहीं यार साउंड तो कहीं और भी आ सकता है, फिर कंफ्यूज हो जाओगे ना। बस कॉमन चीजें देखो, आंसर अपने आप आ जाएगा। प्लांट की ग्रोथ के लिए क्या यूज किया होता है, जैसे इसमें से है, ठीक है, ऑक्सीनोमीटर ऑप्शन में दे रखा है एक। अब ये क्वेश्चन, अभी जैसे हमने इतने सारे क्वेश्चन पढ़े उसमें से एक ये क्वेश्चन मुश्किल है कुछ बच्चों के लिए, कुछ बच्चों के लिए कह रहा हूं। वैसे ऑप्शन में ऑक्सीनोमीटर दे रखा है, क्या ऑक्सीनोमीटर आंसर है, क्या लैक्टोमीटर आंसर है, क्या कैलिपर आंसर है? ये मुश्किल क्वेश्चन है, एक सीखना भाई, चैप्टर का पार्ट है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? बेटा सुबह नौ बजे डेली, डेली सुबह नौ बजे, शाम, आज शाम को सात बजे जिसने मॉडर्न हिस्ट्री कवर कर रही हो शाम को सात बजे आ जाना भाई, ठीक है। मॉडर्न हिस्ट्री आज कवर होगी। आंसर इस क्वेश्चन का ऑक्सीनोमीटर। बहुत बच्चे डाउट में, मैंने एक सेकंड में ऑक्सीनोमीटर बताया क्योंकि ये बहुत बार रिवाइज किया हुआ, आपको भी रिवाइज करनी पड़ेगी नई चीजें सारे। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, कितने आवर्स की क्लास है बेटा? आवर्स का कोई मैटर नहीं है, छोटा टॉपिक हो तो एक करते, जो है छोटा टॉपिक होगा तो दो करेंगे, अगर बड़ा टॉपिक हो तो एक करेंगे, ठीक है। और डेली करते हैं सुबह नौ बजे। फैथोमीटर क्या है? फैथोमीटर यूज किया जाता है, ठीक है। आ, पानी अगर डेप्थ में वाटर है, डेप्थ में वाटर है तो क्या उसको देखने के लिए यूज किया जाए, ठीक है। डेप्थ में वाटर है, ठीक है। High temperature pyrometer, lactometer, milk purity, electric current ammeter, है ना, बताइए। विंड डायरेक्शन। अब कहेंगे सर इधर तो एनिमो नहीं दे रखा, अब एनिमो का रट्टा थोड़ी मारना भाई, है ना, कि एनिमो ही लगाएंगे, नहीं लिखा होगा तो अलग से ऑप्शन लिख के लगाएंगे एनीमोमीटर। अब जैसे ही विंड लिखा है, विंड वेन लिखा है, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं होनी चाहिए, है ना, विंड का, है ना। चलो तो आंसर है विंड वेन। एक और क्वेश्चन देखिएगा, इंटेंसिटी ऑफ रेडिएंट एनर्जी। अब जैसे रेडिएंट एनर्जी की बात कर रहा है, जहां पे ये वर्ड लिखा हुआ लैक्टोमीटर किससे संबंधित है? मिल्क से, ठीक है। अब बचता क्या है? रेडियोमीटर बचता है क्या? क्या रेडियोमीटर? अब ये क्वेश्चन ना आपको जो आसान लग रहे हैं पेपर में बहुत कंफ्यूजन होती है इसमें, है ना। अरे बीस नंबर से ज्यादा आएंगे जीएस में, बीस नंबर तो एक लिमिट है ना, हम बाईस तेईस लाएंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है बीस नंबर लाने, बाईस तेईस लाने, लगातार पढ़ना। लेकिन शाम को सात बजे क्लास बहुत बच्चे छोड़ रहे हैं। या आप स्टैटिक GK पढ़ लोगे, साइंस पढ़ लोगे, करंट अफेयर भी स्टार्ट कराऊंगा पांच नवंबर से यहाँ पे, अभी बता दे रहा हूँ, सुबह नौ बजे स्टैटिक GK, साइंस और करंट अफेयर। करंट अफेयर 5 नवंबर से स्टार्ट होगा, साइंस आज से स्टार्ट कर दिया, स्टैटिक GK कब से पढ़ा रहा हूँ, सुबह 9 बजे। लेकिन भाई हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स ये सब्जेक्ट आप मेरे साथ wifistudy पे शाम को 7 बजे ही पढ़ सकते हो, ठीक है, याद रखना शाम को 7 बजे आओ। रेनियोमीटर इस क्वेश्चन का आंसर वर्ड से ही समझ आ गया, ठीक है। Instrument use to measure the torque rotational speed, यहाँ पे जैसे रोटेशनल स्पीड दे रखा है, इसको क्या सोल्व, इसको सोल्व करने के लिए क्या ओम नहीं होगा, करंट की बात है, लैक्टोमीटर नहीं होगा, दूध की बात है, मिल्क की बात है, डायनामोमीटर, डायनामो ब्लास्ट वाला होता है, उसका भी नहीं। अब बोलो क्या आंसर होगा, बोलो क्या आंसर होगा, क्या आंसर होना चाहिए यहाँ पे, एलिमिनेशन हो गया। अब बहुत बच्चे देखो इस क्वेश्चन का आंसर एक सेकंड रुकेगा, डायनेमो बोलोमीटर, इसमें थोड़ा सा मुझे डाउट लग रहा है डायनामो में, मुझे थोड़ा सा इसको मैं होल्ड करके चलूंगा, ठीक है, इसको मैं होल्ड करके चलूंगा, इसको अभी आप मत करना, ठीक है। बोलोमीटर के भी चांसेस हैं इसके, क्योंकि डायनामो अलग होता है, ठीक है, इसको भी करते हैं, ठीक है, क्लास के एंड में, ठीक है। क्लास के बीच में कभी कभी मजाक जरूरी है और वो मजाक अभी हुआ है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, अभी चेक करेंगे इसको पूरा, ठीक है। वैसे डायनामो नहीं होना चाहिए, फिर भी चेक कर लेंगे। Find the amount of water and milk, अब ये आसान है, मिल्क वर्ड देख लिया, ठीक है, चेक कर लेते हैं, मे बी डायनामो हो, ठीक है, क्योंकि अब मैंने जब कंटेंट बनवाया है तो डायनामो हो भी सकता है। इसको करेंगे, इसको होल्ड पे करके चलना, ठीक है, कुछ भी मत याद करो इसका, डायनामो भी हो सकता है, बोलो भी हो सकता है, तसल्ली करो थोड़ी सी, ठीक है। मिल्क का आंसर क्या है, लैक्टो है, मिल्क लैक्टो, लैक्टोजन यूज किया जाता है ना, लैक्टोमीटर, तो उस क्वेश्चन का आंसर लैक्टो होगा। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ह्यूमन हाइट, इंसान की हाइट मेजर करनी है। हम इंसान की हाइट मेजर बैठ के थोड़ी करवाते हैं, खड़े होके करवाते हैं ना, स्टैंड होके, ठीक है। स्टेडोमीटर लिखा है एक, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए। <clears throat> शाम को भी क्लास wifistudy पे ही होती है, यूट्यूब पे ही होगी, ठीक है, 7 बजे होगी, ठीक है। हिस्ट्री पूरी कवर कराऊंगा, मॉडर्न हिस्ट्री कवर होगी, ठीक है। आंसर इस क्वेश्चन का स्टेडियोमीटर है, बहुत कॉमन सा वर्ड है ये। अच्छा, मैंने इसको कंफर्म भी किया है, इस क्वेश्चन का आंसर जो है डायनामोमीटर ही है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर डायनामोमीटर ही है। Speed of object, rotational speed of object dynamometer ही यूज किया जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा क्योंकि ये बोलोमीटर का आगे क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन का आंसर डायनामोमीटर ही है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, देखो प्योरिटी गोल्ड की मेजर करनी है। अब हम बार बार कहते हैं कि भाई प्योर गोल्ड जो है 24 कैरेट, बार बार कहते हैं ना प्योर गोल्ड 24 कैरेट, ठीक है। तो अब जो है, है ना, इस क्वेश्चन का आंसर कैरेटोमीटर इस क्वेश्चन का आंसर है। एक बच्चा कह रहा है सर कब कंफर्म किया?
डिजिटल दुनिया है, हाथों पे चलती है। चलिए तो एक और क्वेश्चन देखिएगा, कैरेटोमीटर इस क्वेश्चन का आंसर है। Which instrument is used to observe the distance object. Cheating करने का मौका मिलेगा, कितना समय लोगे, एक सेकंड, दो सेकंड या फिर एक घंटा, पेपर जब तक नहीं हो रहा। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, डिस्टेंस ऑब्जेक्ट जो है, which instrument is use for distance object. बहुत दूर का ऑब्जेक्ट अगर है तो भैया वो तो हम दूरबीन से तो नहीं देखेंगे, ठीक है, या फिर देख लेंगे, दूर से भी देख सकते हैं, है ना, टेलीस्कोप, टेलीस्कोप से देख सकते हैं, इसमें एक टेलीस्कोप लिखा हुआ ऑप्शन में, दूरबीन से। चलो तो आंसर इस क्वेश्चन का टेलीस्कोप है। वैसे टेलीस्कोप के अलावा अगर यही चीज ये कह देता ना अर्थ के बाहर, तब और क्वेश्चन अलग हो जाता, ठीक है, ध्यान रखिएगा। एक और क्वेश्चन देखिए, which instrument is used to do lie detector test. तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ये बहुत कॉमन है, बहुत सारी मूवीज में आपने देखा होगा, ये बहुत कॉमन चीज है। पॉलीग्राफ है इस क्वेश्चन का आंसर या कुछ और है आंसर, कमेंट करिएगा। बेटा पार्टिसिपेट करो तो टाइम पे करो यार। देखो मैं अभी ना बहुत सारे चैप्टर लेके आऊं, कवरेज मैं सभी चैप्टर्स का करा दूंगा, ठीक है। आंसर इस क्वेश्चन का पॉलीग्राफ है। बताइए एक्टिनोमीटर पूरे क्वेश्चन है, साइंस इंस्ट्रूमेंट के सारे क्वेश्चन है, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ रहे। बताइए एक्टिनोमीटर जो है किसके लिए होता है, एक्टिनोमीटर किसके लिए होता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए, बताइए आंसर क्या है। <clears throat> कल मैंने एक सवाल पूछा था, इंडिया ऑफ माय ड्रीम्स किताब किसकी है, शाम सात बजे वाली क्लास में। अभी तक आंसर कम है भाई, क्लास सात बजे वाली स्टार्ट होने से पहले आंसर कमेंट बॉक्स पे डाल देना, ठीक है। आज की सात बजे वाली की कमेंट बॉक्स पे डाल देना, डालना जरूर, ठीक है। Heating power of radiation, heating power radiation की जो है उसको एक्टिनोमीटर डिवाइस जो है किसी भी रेडिएशन की हीटिंग पावर को मेजर करती है। अच्छा क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इलेक्ट्रिक करंट आसान है, एमीटर। अब आया क्वेश्चन एक और मुश्किल, range angle velocity of object by using radio waves. अब जैसे रेडियो वेव्स कह दिया, मुश्किल का मुश्किल नहीं रह गया, मतलब रेडियो वेव्स कह दिया तो मुश्किल नहीं रह गया, अदरवाइज मुश्किल हो जाता है ना। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, रडार इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, रडार इस क्वेश्चन का आंसर है। एक बच्चा कह रहा है सर गूगल पे पता करके बता दिए। बेटा हम कौन सा, जिन्होंने क्या बोलते हैं, क्या था क्वेश्चन क्या था, डायनामोमीटर बनाया था, उनके पास जाके पता करेंगे। Google is one of the best source, उसको पता करने के लिए यूज करते हैं यार, और किस लिए यूज करोगे, है ना। गूगल की आरती थोड़ी उतारोगे, गूगल है ही फॉर सर्च, तो डरने की क्या बात है जब गूगल हमारे साथ है, ठीक है। Which instrument is used to measure the atmospheric pressure, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा।
एटमॉस्फेरिक प्रेशर, एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है बैरोमीटर, ठीक है, बैरोमीटर है ना, बैरो ऑब्वियसली एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, प्रेशर का बैरो होगा। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, ऑल टाइप ऑफ, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के बहुत सारे पेपर्स में देखा है, आता है, मतलब ये पेपर, ये क्वेश्चन आएगा। सभी टाइप की रेडिएशन जो है अल्फा बीटा गामा, इन सबको मेजर करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, आंसर क्या है इस क्वेश्चन, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। अच्छा, कल किस किसने शाम को सात बजे वाली क्लास नहीं ली थी वो लिखो नो, जिसने ली थी वो लिखो यस। मैं देखना चाहता हूं कि मतलब हिस्ट्री में किस किस का इंटरेस्ट नहीं आ रहा। बैक, बाकी तो मैं समझता हूं कल छठ पूजा थी, बहुत सारे बच्चे इंटरेस्ट इन ले रहे पढ़ाई में, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बिहार के बच्चे हमारे साथ ज़्यादा जुड़े हैं, ठीक है। तो नाइन्टी परसेंट बच्चे नो है। अब जो नो है, ठीक है बेटा, पेपर में ना एक चीज जान लेना, हिस्ट्री के छह क्वेश्चन आ गए और मेरी आज की क्लास में से या फिर तीन क्लासेस जो मैं कराई है उसमें से आ गए, ये मत कह देना फ्री क्लास में कुछ पढ़ाया नहीं गया। नाइन्टी परसेंट बच्चे नो है भाई, शाम को सात बजे पढ़ो, ठीक है। ये मत सोचो तुम्हें शाम को सात बजे कंटेंट बाद में दोबारा मिल जाएगा, नहीं मिलेगा। मैं आपको तीस नवंबर तक कोर्स कवर कराऊंगा, जो शाम को पढ़ा दिया वो सुबह नहीं पढ़ाऊंगा, और जो सुबह पढ़ा दिया वो शाम को नहीं पढ़ाऊंगा। कवर कर लो, शाम को सात बजे वाली क्लास लाइव आके पढ़ा करो, बहुत काम की क्लास है। इसका दो गुना है कंटेंट, इसका दो गुना। स्टैटिक GK आसान है, साइंस आसान है, करंट अफेयर आसान है, सुबह नौ बजे कराता हूँ, कम समय में करा देता हूँ। लेकिन शाम की क्लास में एक घंटे तक के लिए जाता हूँ, क्योंकि मुझे पता है बहुत इंपॉर्टेंट है हिस्ट्री पढ़ना, पॉलिटी पढ़ना, ज्योग्राफी पढ़ना, इकोनॉमिक्स पढ़ना। कोशिश करो पढ़ो शाम को सात बजे, है ना। हाई टेम्परेचर अब आया, हाई टेम्परेचर का क्वेश्चन, ठीक है। हाई टेम्परेचर बेटा बहुत बच्चे रहते हैं, मैं मानता हूँ बहुत बच्चे रहते हैं, लेकिन बहुत बच्चे नहीं रहते ना, बर्बाद हो जाएंगे, फिर कहेंगे सर ने पढ़ाया था आया कुछ नहीं। अरे आधा पढ़ा तुमने सुबह नौ बजे, आधा तुम शाम का सात बजे छोड़ के बैठे हो। पायरामीटर इस क्वेश्चन का आंसर है। ये हुए क्वेश्चन खत्म ये वाले। आज मैं दो चैप्टर करा रहा हूँ, दूसरा चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूँ, बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर है, ठीक है, मजा आ जाएगा। आंसर क्या होगा? अब वोल्केनो पूरे हैं पूरी दुनिया में, जो इंपॉर्टेंट है वो पढ़ाऊंगा, बाकी के छोड़ दूंगा, ठीक है। लेकिन चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बच्चा कह रहा है ज्योग्राफी करवा देना, देख रहे हो ज्योग्राफी स्टार्ट हो रहा है, वोल्केनो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, चैप्टर स्टार्ट करा रहे हैं volcano in the world. World का मोस्ट एक्टिव वोल्केनो कौन सा है बताइए। स्टार्ट कर रहे हैं अब ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, चीट कोड भी काम आएंगे यहाँ पे, बताना। अब ये समझ लो, आप ये समझ के चलो कि आपकी ना क्लास का ना वो नहीं है कि कौन सी क्लास में क्या टॉपिक हो जाए। सुबह नौ और शाम को सात, दोनों पढ़ोगे तब, ठीक है, तब होगा कवर। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? मोस्ट एक्टिव वोल्केनो कौन सा है? कमेंट करिएगा, सबसे एक्टिव वोल्केनो कौन सा है, जल्दी से बताइए।
है ना आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? अरे बैरन भाई अपने भारत का नहीं पूछ रहा, दुनिया का पूछ रहा है। दुनिया में तो इकलौता, भारत में तो इकलौता है ही एक, ठीक है। बैरन कहाँ से आएगा, सबने रट्टा लगा रखा है बैरन, ठीक है। किल इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर सी है, ठीक है। वर्ल्ड का मोस्ट, ये क्वेश्चन आपको नहीं आते, मैं आपको बता रहा हूँ, ये क्वेश्चन आपको नहीं आते, सारे क्वेश्चन देखो, बहुत जरूरी क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए तो आंसर सी है, दुनिया का सबसे एक्टिव वोल्केनो ये है और इंडिया का इकलौता एक्टिव वोल्केनो ये है, ठीक है। क्लियर है सभी को? चलिए दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, बताइए highest volcano, highest active volcano है ओजोस डेल सलाडो, ठीक है, ये कौन सी कंट्री में है? दुनिया का सबसे हाईएस्ट एक्टिव वोल्केनो का नाम है ओजस डेल सलाडो, और ये कहाँ पे, जल्दी से बता दो सलाडो, बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताओ, कमेंट करो जल्दी से, ठीक है। ये कहाँ पे है? अर्जेंटीना में, ठीक है, ध्यान रखना अर्जेंटीना में है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मिल सकता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए most powerful volcano of the world, सबसे पावरफुल वोल्केनो है पूरी दुनिया का, मतलब पावरफुल इन द सेंस कि जो ज्वालामुखी है उसकी क्षमता बहुत ज्यादा है, ठीक है। बताओ आंसर क्या है, most powerful volcano in the world, बताइए, पार्टिसिपेट करो बेटा आप, शाम को मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, इसकी पीडीएफ बहुत जरूरी है, ठीक है। अच्छा तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? तुम बोर हो रहे हो, तुम बोर हो रहे हो, ठीक है, इतना ज्यादा बोर हो रहे हो, मोस्ट पावरफुल तंबोर इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। तंबोरा जो है सबसे पावरफुल वोल्केनो है पूरी दुनिया का, ठीक है, ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट। एक और क्वेश्चन देखिए, पूरी दुनिया का सबसे छोटा वोल्केनो, जल्दी से बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, पूरी दुनिया का सबसे छोटा वोल्केनो कौन सा है, जल्दी से बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। अरे छोटा का उल्टा क्या होता है बताओ, छोटा का उल्टा क्या होता है? स्मॉल का उल्टा होता है टाल, क्या होता है? टाल। मैंने स्पेलिंग गलत लिखी है जानबूझ के, क्योंकि आंसर माउंट टाल है, ठीक है, ध्यान रखना माउंट ताल है, छोटे का उल्टा बड़ा होता है, ठीक है, सिंपल सा है, ऐसे याद रखो, इससे याद रहेगा, ठीक है। Most explosive kind of volcanoes कौन से होते हैं? ये आसान है, कंपोजिट वोल्केनो एक्सप्लोजिव होते हैं। सबसे छोटा, ठीक है, सबसे पुराना, इतना पुराना, सबसे पुराना, क्या सबसे पुराना, इतना पुराना, ठीक है। अब इतना वर्ड हमारे सामने, इतना पुराना, इतना पुराना, आंसर इस क्वेश्चन का इतना है। माउंट एटना इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, ध्यान रखना माउंट एटना इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन, ठीक है, जहां जहां मैं चीट कोड यूज कर रहा हूं उसे यूटिलाइज करना। ओनली एक्टिव वोल्केनो इंडिया का बैरन है, आसान है question. Most famous volcano Japan का कौन सा है? फ्यूजी है।
ठीक है, जापान का फ्यूजी है, ठीक है। तो आसान है क्वेश्चन तो। बताइए मोना लाओ कहाँ पे है, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। शकला का बुम बुम देखे हो बचपन में कभी? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, मोना लाओ कहाँ पे, जल्दी से बताइएगा, है ना। मोना लाओ कहाँ से उड़ा के, मोना लाओ कैसे उड़ा के, है ना। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? हवाई इस क्वेश्चन का आंसर है, यूएसए इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, यूएसए इस क्वेश्चन का आंसर है। चलिए कुछ बच्चे याद आए होंगे, कुछ बच्चों को याद आएगा मोना, ठीक है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, मोना लाओ कैसे उड़ा के, हवाई, यूएसए। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इंडिया में टोटल कितने वोल्केनो है? सात है। एक और क्वेश्चन देखिए, माउंट वेसुवियस वोल्केनो बड़ा फेमस है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, माउंट वेसुवियस जो है वोल्केनो कहाँ पे है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है, जल्दी से कमेंट करिएगा, बताइए आंसर बेटा। पार्टिसिपेट करो डेली, कौन कौन जुड़ रहा है वो बस इतना ध्यान रखना कि चैप्टर सारे कवर करा दूंगा। जैसे वोल्केनो का चैप्टर इंपॉर्टेंट है वो मैं आज कवर करा दिया, साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट का करा दिया, कल दो तीन चैप्टर और निकाल देंगे, शाम को सात बजे हिस्ट्री कवर कर लेंगे, आज मॉडर्न हिस्ट्री आज खत्म करेंगे, ठीक है, उससे भी ज़्यादा करना है। इटली इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, है ना। वेसुवियस कहाँ पे, नेपल्स इटली में, बड़ा फेमस है ये। कोटोपॉक्सी कोटोपसी जो वॉल्केनो है ये कहाँ पे लोकेटेड है, इनकी तो लोकेशन ही डायरेक्ट पूछी जाती है, इनकी तो लोकेशन ही डायरेक्ट पूछी जाती है भाई, ठीक है। बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ये कहाँ पे है जल्दी से बताइएगा, ठीक है। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का इक्वाडोर, इस क्वेश्चन का आंसर बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, ज्यादा क्वेश्चन नहीं है इसके, दस से बारह क्वेश्चन है वोल्केनो के जो इंपॉर्टेंट भी है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, हवाई आइलैंड जो है ना यूएसए का है, इसमें कितने वोल्केनो है, चार है, इतना जरूरी नहीं है, ठीक है। जापान में कितने, एक सौ दस है, इतना जरूरी नहीं है कि भाई आपसे ये पूछा जा सकता है यंगेस्ट वोल्केनो दुनिया का, सबसे यंगेस्ट वोल्केनो का अभी तक का लेटेस्ट वोल्केनो कौन सा है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आना चाहिए आपको, ठीक है। ओल्डेस्ट, यंगेस्ट, लार्जेस्ट, ये सब आना चाहिए, ठीक है। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। देखो यंग जो होता है ना वो टीन होता है, ठीक है, टीनेज, टीनेज, ठीक है। और कुछ बच्चे तो जो यंग होता है ना पापा की परी, परी है ना, क्यूट भी हो सकता है, यंग होगा, छोटा बच्चा क्यूट होता, बाद में बड़ा होके समझ नहीं आता ये क्या है, जब बीयर्ड बढ़ जाती है एंड ऑल, है ना। तो मतलब कैसे भी देख लो, यंग आपको परी भी दिख रहा है, क्यूट भी दिख रहा है, टिन भी दिख रहा है, पैरी क्यूटिन दिख रहा है, ठीक है, मतलब याद हो रहा है, ठीक है। परी याद कर लो, क्यूट याद कर लो, टीन याद रख लो, ठीक है। पापा की परी क्यूट है और टीन है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर ये है, टॉलेस्ट वोल्केनो ओलंपस मून है, कौन सी प्लेनेट पे है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? मार्स पे है। सबसे बड़ा वोल्केनो है ओलंपस मून मार्स पे। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, मेरे सात बजे क्लास जरूर देखना भाई, सात बजे कंटेंट बहुत जरूरी है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे स्किप कर रहे हैं क्योंकि उन्हें पता नहीं है। मैंने अभी बताया कि इतना पुराना है, सबसे पुराना इतना ही है। ये कहाँ पे है बताओ, कहाँ पे इतना पुराना माउंट इतना है कहाँ पे? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? मैंने कभी भी देखना इटली में ना बहुत सारी चीजें ना बहुत पुरानी पुरानी, इटली बहुत पुरानी सभ्यताओं में से एक माना, ठीक है। तो इतना क्या है, ये ईटा ही है, इटली है इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। चलिए ध्यान रखना, इटली इस क्वेश्चन का आंसर। हाँ जी बताइए, पिटोन डी नेगिस वोल्केनो कहाँ का है, कौन से देश में है वोल्केनो? बताओ इस क्वेश्चन का आंसर है, कौन से देश में है वोल्केनो? बड़े अच्छे क्वेश्चन है यार, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? सर तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? सर तो इस क्वेश्चन का आंसर है रीयूनियन, ठीक है, है ना, है ना। रीयूनियन फ्रांस में है, बड़ा प्रसिद्ध लोकेशन है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ये इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, Mount Elbrus famous one, famous है, सब जानते होंगे। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? रशिया है। और इस पे क्वेश्चन भी आ सकता है क्योंकि रशिया का जो पूरा टेराइन है वो इंपॉर्टेंट है, उस पर क्वेश्चन आ सकता है। माउंट एल्ब्रस कहाँ पे? रशिया में, आर यू एस, ठीक है, आर यू एस, ठीक है, ऐसे याद रख लो, क्वेश्चन सोल्व होने चाहिए, ठीक है। बताइए करकाटो वोल्केनो कहाँ पर है? कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। टॉपिक पढ़ रहे हैं बेटा, वोल्केनो का कोई क्वेश्चन इसके बाद छूटेगा नहीं, ठीक है। बेसिक पॉइंट क्या है कि हमें टॉपिक कवर करने हैं। मेरी ये जो क्लास सिलेबस वाइज चल रही है, इसमें मैं आपको 33 दिन में सारा सिलेबस कवर करा दूंगा, सुबह 9 बजे और शाम को 7 बजे। सुबह स्टैटिक GK साइंस करंट अफेयर चल ही रहा है, शाम को आपका हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी चला ही रहे हैं। आंसर इस क्वेश्चन का क्या? आइलैंड जावा सुमात्रा के करकातो है। एक और क्वेश्चन देखिए, फ्यूजी अभी बताया जापान, ठीक है, अभी हुआ है, ठीक है। स्मॉलेस्ट टाइप ऑफ वोल्केनो कौन से होते हैं? सबसे छोटे वोल्केनो होते हैं सिलेंडर कोन वोल्केनो। इस तरीके के आपने वोल्केनो देखे होंगे, ठीक है, वो सबसे छोटे वोल्केनो होते हैं। बताइए आंसर क्या है? नेवादो सजामा वोल्केनो, बड़ा खतरनाक नाम है सजामा, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? नेदामो सजामा वोल्केनो कहाँ का है? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताएगा, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बोलीविया इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, है ना। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? बोलीविया इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है।
ऐसे बोलते हैं ना बार बार, बोल तेरे साथ क्या सलूक किया जाए, <laughs> ठीक है, सलूक मतलब क्या सजा दी जाए, है ना, तो बोल जो है तेरे तुझे क्या सजा दी जाए, ऐसे याद कर लो यार, थोड़ा बहुत दिमाग में थोड़ा बहुत रहना चाहिए, है ना, क्योंकि देखो ये नए क्वेश्चन है, नए क्वेश्चन को हम हमेशा के लिए नए नहीं रख सकते कि मतलब हमने अभी भी पढ़ा और कुछ हिंट नहीं रखा, तो हम हमेशा बोल तेरे साथ क्या सलूक किया जाए में सजा पूछेंगे, है ना, समझ रहे हो, थोड़ा बहुत हिंट, ठीक है। एल्ब्रस का आर यू एस देखा, लगा दिया वहां पे, ठीक है। पेरिक्यूटिन हमारी पापा की परी क्यूट है और टीन है, लगा दिया यंग, है ना। ओल्डेस्ट का इतना पुराना, लगा दिया इतना, ठीक है, सबसे पुराना, है ना। ऐसे ऐसे थोड़े छोटे छोटी छोटी बातें याद रखोगे तब ही होगा, ठीक है, करने से ही होगा। सबसे ज्यादा वोल्केनो इंडोनेशिया में है, ऑब्वियसली आसान है। दुनिया के सुपर वोल्केनोस कितने हैं, बड़ा खतरनाक क्वेश्चन लेकिन आ सकता है, ठीक है। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, दुनिया के सबसे खतरनाक वोल्केनो 20 हैं, ठीक है, सुपर पावरफुल वोल्केनो है, बिगेस्ट वोल्केनो नॉर्थ अमेरिका का, ठीक है। एक मूवी आई थी जब मैं ट्वेल्थ क्लास में था ना, तब आई थी, मुझे लगा था दुनिया होने वाली खत्म, अब ट्वेल्थ क्लास में नंबर लाके क्या फायदा। <laughs> तो उस समय मुझे एक बार को फिजिक्स का पेपर देते समय ऐसा ही लगा था, क्या ज़रूरत है अब तो, अब तो ख़त्म है, क्योंकि मैंने फिजिक्स के पेपर से एक दिन पहले देख ली थी 2012, टेंशन ही खत्म हो गई थी मेरी तो, ठीक है। उसमें दिखाया था येलोस्टोन नॉर्थ अमेरिका का, ठीक है। गनीमत ये थी कि फिजिक्स का पेपर था, मेरे मन में ये भावना आ चुकी थी कि दुनिया खत्म होने वाली है, क्या करूँगा, ऊपर से अर्थक्वेक आ गया उस दिन, ठीक है। बच्चों को वैसे ही क्लास से बाहर निकाल दिया, ऐसे ही नंबर दे दिए 70-80, मैं तो पेपर छोड़ चुका था, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं हुई। येलोस्टोन इस क्वेश्चन का आंसर है, सीबीएसई बोर्ड ने उस समय ऐसे नंबर दिए थे, येलोस्टोन है। एक और क्वेश्चन देखिए, which of the following is not an example of composite volcano, answer क्या इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइएगा। आंसर क्या है, कंपोजिट वोल्केनो का उदाहरण नहीं है, ये कंपोजिट नहीं है, मोना लाओ, ठीक है। चलिए मोना लाओ वैसे कहां से है, मोना उड़ा के लाओ, हवाई, यूएसए। चलिए तो ये हो गए। देखो टॉपिक बहुत है, कराने को मैं ये टॉपिक भी करा सकता हूँ, मैंने वोल्केनो कराया, मैं आपको नेशनल रिसर्च इंस्टीट्यूट सारे करा सकता हूँ इंडिया के जितने भी हैं, बट मैं ये कल के लिए छोड़ रहा हूँ। दो टॉपिक मैंने आज और बना रखे हैं नेशनल रिसर्च इंस्टीट्यूट, जो 100% क्वेश्चन बनेगा ना वो नेशनल रिसर्च इंस्टीट्यूट से भी बनेगा 100%। मैं ये टॉपिक कल कराऊंगा सुबह 9 बजे। बच्चों इस चीज का ध्यान रखो, इतना स्ट्रक्चर्ड तरीके से कंटेंट यूट्यूब पे ना पहले आया है ना आगे मिलेगा, बस एक सुबह नौ बजे वाली क्लास में मिलेगा। स्ट्रक्चर्ड कंटेंट जिसे कहते हैं कि आपको चैप्टर पढ़ाए जा रहे हैं, एक एक चैप्टर का सारा सारा क्वेश्चन उठाया जा रहा है wifistudy पे सुबह नौ बजे और शाम को सात बजे, ठीक है। सुबह नौ बजे शाम को सात बजे, सात बजे भी पढ़ के देख लेना। अब आपके हिस्ट्री के चैप्टर चैप्टर वाइज स्टार्ट होंगे। आज मॉडर्न हिस्ट्री खत्म करा के मैं चैप्टर वाइज स्टार्ट कराऊंगा। मेरा टेलीग्राम चैनल सर्च करो अमन सर wifistudy, डेली पढ़ोगे फायदा ही होगा, क्योंकि एक तरीका है, एक सिलेबस है, एक तैंतीस दिन में सिलेबस कवर हो रहा है। ऐसा नहीं कि कुछ भी पढ़ा रहे हैं, चैप्टर आपके सामने है, मैंने बता दिया नेशनल रिसर्च इंस्टीट्यूट कल होगा तो होगा। सर्च कर लो अमन सर wifistudy, जिसमें सबसे ज्यादा बच्चे कनेक्टेड हैं। मैं कुछ पोल कंडक्ट कराता रहता हूं आपके व्यूज के लिए, आपसे पूछने के लिए, तो मैं वो पोल कंडक्ट करवा रहा हूं। सारे के सारे रिव्यू कर दो पोल, ठीक है, कि क्या क्या चैप्टर है। मेरे टेलीग्राम पे पोल कंडक्ट करवा दूंगा मैं, ठीक है, वो आप देख सकते हो एक बारी, सारे के सारे जितने ही बच्चे देख रहे हैं, ठीक है, सारे देख लेना। अभी जितने भी आ रहे हैं, ठीक है, मैं रिव्यू करता रहता हूँ कि क्या क्या चैप्टर आपको पढ़ना है, तो जितने भी पोल मैं देता हूँ उनको जरूर यूटिलाइज करो। अमन सर wifistudy, मैं पीडीएफ भी डाल रहा हूँ, पोल भी कंडक्ट करा रहा हूँ, हर एक बच्चा पोल कंडक्ट कर ले एक बारी, ठीक है, तो यूटिलाइज करना है इसे। बाकी सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोनों सर विक्स की गोली लो, चिक चिक दूर करो। यार कल सलाह दी तो थी तुमने, ठीक है, मैं ले ही रहा हूँ, डोंट वरी। चलिए तो धन्यवाद आप सभी का, मिलते हैं आप सभी से थोड़ी देर में।